तो फ्रेंस कैसे हैं आप सब मेस्मन केसरी तो देखें आज के हमारी वीडियो है वो है वेजटेबल्स को लेकर हमने अपने टैष्ट गार्डन में दो परकार की सबजी गरो कर दी हैं मैंने दो पार्ट में उनको बता दिया है आपको आज हमारा तीसरी सब्जी हम बोने को जा रहे हैं तीसरा पार्ट स्टार्ट हो चुका है तो देखे हम तीसरी सब्जी हमारी क्या है चलिए आईए देखते हैं तो फ्रेंस देखे यहां पर आज हमारी जो तीसरी सबजी है वह चने की बुआई आज हम करेंगे चने की बुआई की चने की बुआई हम कैसे कर सकते हैं मेरी आज वीडियो का तीसरा पार्ट है वेजटेबल्स ग्रो करने का तो तीसरे पार्ट में हम जो है चने को ग्रो करें होता है बहुत ही फास्ट ग्रोइंग होता है यह मैंने ओवर नाइट के लिए भी होकर रख दिया दो से तीन दिन में अपने रूट्स निकाल लेगा चने चना बोने के लिए फ्रैंस मैंने ली है यहां पर एक टोकरी तो देखें मेरी टोकरी बिल्कुल टूटी-फूटी हु मैंने आपको बता है ता गोबर खाद और गार्डन सोईल यह मिक्स करके रखा हुआ है और फ्रैंस वेजिटेबल्स ग्रोव करने के लिए जो होता है सबसे बैष्ट खाद गोबर खादी होता है क्योंकि गोबर खाद जब हमारी सबजीयों को जो एतने ची तरीके से कर लिया है पानी देखर मैंने पनी मिट्टी सेट की हुई है मिट्टी आप देख सकते हो किस तरह से तो यह देखे तो मैं थोड़ी-थोड़ी मिट्टी से एक साइड में कर दूँगी जिससे कि यह इसी पोट में से मुझा एश्ट्रा मिट्टी ना लेनी पड़े क्योंकि हम में जो है इसके उपर भी मिट्टी डालने होती है जब हम चना ग्रो करते हैं क्योंकि टोकरी मेरी पूरी फिल है मिट्टी से तो इससे कोई प्रोब्लम नहीं होगी तो ऐसे करके आप भी चने की बुआई कर सकते हो बहुत ही आसान तरीके से और जो यह चना था फ्रेंस मेरा इसका जो है पानी मेस में से निकाल दूँगी तो मैंने जो है पानी मेस में से निकाल दिया है यहां पर अपर यह जो चने है मेस में से निकाल कर इसमें बुआई क करूंगी कि यहां से चैने की पुभाई करना बहुत ही आसान होता है अगर आप ग्रो करना चाहते हो क्योंकि चैने का जो है साग बनता है साग बहुत अच्छा बनता है मैंने जो है है जो यह देखें यह थाओ कर दी है अब इसे हो हुए परनष में मि Account बना दूगा आपड़ि निकाली थी तो ये देखे जब मिटी में दब जाएगा चना थीन से चार दिन के अंदर जो है मैं आपको इनकी अपडेट दूँगी जैसे जैसे भी जो भी सबजी मेरी ग्रोह होती है मैं उनकी अपडेट आपको देती रहूंगी तो यहां पर देखे चने की बुआई तो फ्रेंट्स मेरा थोड़ा गला खराब है क्योंकि मेरी तबियर थोड़ी ठीक नहीं है तो कोई प्रोब्लम होती है मेरी आवाज में तो सोरी तो यह देखे यहां पर ऐसे में सभी चनों को जो है ऐसे ही ढख दूँगी तो मेरी मिटी के अंदर जो है भी मौस्चर बाकी है तो हमें जो चने की बुगाई करते हैं तो हमें मिटी के अंदर मौस्चर ही चाहिए हम इसमें वोटरिंग नहीं करेंगे आप इसमें वोटरिंग बिल्कुल भी मत करें बस मिटी के अंदर मौस्चर होना चाहिए और यह चना जो है क्योंकि हमने उवर नाइट शूर बाकी है कि हम इसमें अब नाइट भिगोगार चने को बोते हैं तो हमें इसमें पानी डालना होता अगर आफ इसमें जाद़ पानी डालोगे तो जो है आप चने जो है आपका गल जाएगा नहीं चले पाएगा तो ये देखे फ्रेंस मैंने जो है सब चना जो मैंने बुआई की थी तो मैंने सब को एक जगाद मलब कि एक लेयर मिट्टी की सब बना दी है और इसमें बिल्कुल भी चना कोई नहीं दिख रहा है हलका फुलका भी तो आप ऐसे एक लेयर मिट्टी बना कर थोड़ा इसको प्रेस कर दे प्रेस इसलिए करना होता है जुरूरी थोड़ा सा क्योंकि ये मिट्टी जब हम इसको दबाते हैं तो इसमें मोस्चर एक दम से नहीं सूखेगा तो धीरे धीरे समें से मोस्चर सूखेगा और जिससे कि हम अगर हम इसको ऐसे ही छोड़ देंगे तो इसका मोश्चर एकदम से सूख जाएगा और हमारा चने की बुआई में थोड़ी प्रोब्लम हो सकती है तो देखे मैंने सारी मिट्टीस को अच्छे से दबा दी है और अच्छे से चने की बुआई कर दी है और इसमें मैंने चने की बुआई की है और जो भी फ्रैंस मैं अपने पार्ट बताती हूँ पार्ट बना रही हूँ वेजिटेबल्स के तो यह थी पार्ट है तो मैं हर पार्ट में आपको एक अलग से ही अलग अलग टिप्स बताती रहूंगी वेजटेबल्स को लेकर तो आज की टिप्स जो है वो है फ्रैंस हम जो भी कोई सबजी ग्रो करते हैं तो हमें उनको बिल्कुल डारक्ट धूप में रखना होता है ऐसा नहीं कि आप इसको च्छाओं में रख दे शेर्ड एरिया में रख दे हमें जो है ऐसी जग अपनी सबजी आप रखनी होती है जहां पर सुबह से शाम तक की धूपाती हो बुआई करने के बाद ही तुरंत ऐ जैसा नहीं कि हम इसको जैसे कि मैंने चना बो दिया हम इसको च्छाओं में रख दे तो च्छाओं में नहीं रखना है हम अपनी वेजिटेबल्स को जो है बिल्कुल डारक्ट धूप में रखना है तो यह ती फ्रेंस चने की बुआई को लेकर मेरी वीडियो अच्छी लग जो है बिल्कुल गजेग हम अच्छी लगएं रखना है तो चूल लेकर अच्छी लेकर में रखना है तो जो हम आगई अच्छी लेकर में पतले की बाह है हम